सावन के इस पावन महीने में बिहार की राजनिती में भोले बाबा की एंट्री हो गई है और एंट्री कुछ ऐसे हो गई है कि राष्ट्रिय जंतादल के एक विधायक जी ने भोले बाबा से ये प्रातना कर दिया है कि वो नितीश कुमार को सद्धी दे ताकि नितीश कुमार वापस से महागटवंधन के साथ आ जाएं ते जस्वी यादों के साथ आकर के सरकार बना ले उसके बाद उन्होंने ये तक आरोप लगा दिया है कि जब तक नितीज कुमार जो है भारती जनता पार्टी के साथ रहते हैं तब तक बिहार के विकास की रफ्तार जो है एकदम धीमी हो जाती है और जब जब नितीज कुमार पाला बदल करके महागटवंधन के साथ आते हैं तिजस्वी यादों के साथ आते हैं राजद के साथ आते हैं तब तब बिहार के विकास की रफ्तार जो है वो बहुत तेजगती से बढ़ने लगती है अब पूरी कहानी क्या है कौन है ये राष्ट्रे जनता दल के विधायक महोद है और इन्होंने क्या-क्या आरोप लगाया है और उसके साथ ही इन्होंने भगवान संकर से क्या-क्या प्रात्ना किया है इन सब मुद्धो पर हम विस्तार से बात करेंगे लेकिन उससे पहले आप मेरा प्रिच्या जान लीजिए नमस्कार मेरा नाम वेद प्रकास है आप जनता जंचन देखना सुरू कर चुके हैं औ नितीश कुमार को भगवान संकर जो है वो सदबुद्धी दे ताकि नितीश कुमार वापस से तेजस्वी यादों के साथ आ सके राष्ट्रिय जनता दल के साथ आ जाए और सरकार बना ले अब राष्ट्रिय जनता दल के विधायक जी कौन है तो राष्ट्रिय जनता दल के ये विधायक है مुकेश रौसन अपने बयानों के कारण जाने जाते हैं हरदम जब भी कुछ बोलते हैं वो वाएरल हो जाता है और इस बार भी उन्होंने जब बोला ये बात तो ये वाएरल हो गया और वाएरल होना बहुत लाजमी से बात थै हाजीपुर में भगवान संकर के मंदिर से पूजा करके वो निकल रहे थे तब ही मीडिया वालों ने उनको घेर लिया और उसके बाद मीडिया वालों के सवाल करने पर मुकेश रौसन कहते हैं धिहार की राजनिती के लिए हम भोले संकर से प्रातना करते हैं कि नितीश कुमार को वो सदबुद्धी दे, वो उन पर जंतर मंतर फेके, ताकि नितीश कुमार का दिमाग खुले, और वो वापस से राष्ट्रिय जंतादल के साथ आ जाए, तेजस्वी यादो के साथ आकर के सरकार बना ले, अब इसको इन सब चीजों को पर बोलते हुए म केस रोसन जो है इस बात का दावा करते हैं कि जब जब राज़द के साथ जो है नितीश कुमार सरकार में रहते हैं, महागठवंदन के साथ सरकार में रहते हैं, तो जश्वी यादो उप मुख्य मंतरी रहते हैं, तब विहार के विकास की रफतार जो है बहुत तेज होती ह और बिहार तेजी से विकास करता है लेकिन जब जब नितीश कुमार पाला बदल करके NDA के साथ जाते हैं भारतिय जनता पार्टी के साथ जाते हैं तब तब बिहार का विकास जो है एकदम स्लो पर जाता है धीमा पर जाता है और इस कारण से नितीश कुमार को वापस से अब म अब भोले संकर उनकी कितनी बात मानते हैं और कितना नितीश कुमार को सदबुद्धी देते हैं या फिर नितीश कुमार पाला बदलने पर मजबूर होते हैं ये तो वक्त बताएगा लेकिन फिलाल आप इस बात को समझ लीजिए ये पूरे देश में सावन का महौल चल रहा ह से भगवान संकर को जल चरहने पहुंच रहे हैं अलग-लग मंदिरों में और जाकर के अपनी मानताय मांग रहे हैं अपनी इच्छाय पूरा करने का प्रातना कर रहे हैं और ऐसे में राष्टिय जनता दल की ये विधायक जी ने एक अनोखा इच्छा ले करके भगवान संक में रुद्रा विशेक किये थे और उसके बाद जो है पटना के पंचमुखी अनुमान मंदिर में पहुंच गये थे पूजा करने अपनी पत्नी के साथ और उसके बाद से इस बात को आप समझ सकते हैं कि कैसे बिहार की राजनिती में जो है अब भगवान संकर की एंट्री ह करते हैं कि नहीं यह तो देखना दिल्चस्प होगा बाकी इस खबर को लेकर कि आप क्या सुचते हैं मुकेस रौसन के इस बयान को लेकर कि आप क्या सुचते हैं आपकी क्या राय है कमेंट के माद धम सपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता बहुत बहुत धन्यवाद